हेलो स्टूडेंट, मैं रोहित कुमार यादव आपका अपने YouTube channel Divine Maths Magics में आज हम लोग सीखने वाले हैं complex number, that means सम्मिश्र संख्याएँ। Complex number का मीनिंग क्या होता है? सम्मिश्र संख्याएँ। जैसा नाम से ही लग रहा है कि एक दो नंबर्स या मोर देन वन नंबर्स का कंपोजिशन है, दैट मीन्स कॉम्प्लेक्स वर्ड से समझ में आ रहा है। तो जो complex number होते हैं वो हमारी मैथ्स की एक ब्रांच है अलजेब्रा। अलजेब्रा के, अलजेब्रा के अंडर एक टॉपिक बोल रहे हैं हम लोग, उसके अंदर हम एक complex number की स्टडी कर रहे हैं। सो, इसमें जो हम पढ़ने वाले हैं, अब हमको पता है कि जब ये कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लेक्स है तो मोर देन वन नंबर का कंपोजिशन होगा। तो मोर देन वन नंबर का कंपोजिशन मतलब यहाँ पे दो पार्ट बताए गए हैं, दो पार्ट होते हैं। दो पार्ट, फर्स्ट पार्ट होता है real part and second part होता है इसका इमेजिनरी पार्ट। सेकंड पार्ट हो क्या होता है? इमेजिनरी पार्ट होता है and first part real part होता है। That means complex number equal to imaginary part plus real part equal to complex number. Okay, so first of all हम इसके डेफिनेशन पे आना चाहते हैं। Complex number का डेफिनेशन क्या होता है? Definition of complex number. Definition of complex number में हम आपको डिफाइन करके बता रहे हैं, if small a and small b are two real numbers, numbers then form of, form of a number, a number a plus iota b is called a complex number, complex number. That means हम लोग इसमें क्या देख रहे हैं कि जो हमारा if a and b are two real numbers then, then form of a number a plus iota b is called a complex number. That means हमारे पास अगर दो वास्तविक संख्याएँ हैं, दैट मीन्स रियल नंबर्स हैं, उनके कंपोजिशन को कुछ हम इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, जब हम करते हैं तो वो क्या हो जाता है, complex number बन जाता है। कैसे क्या बन जाता है वो? Complex number. That means numbers, that means plural, plural. तो so a and b, a and b are two real number, दो रियल नंबर्स हैं। अब इनका कंपोजिशन बना करके, इनका जो फॉर्म है, एक फॉर्म इनका मिला करके अगर हम कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट करें ए प्लस iota बी के फॉर्म में, तो इसका जो एक फॉर्म बनता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, complex number.
जो ये फॉर्म बन रहा है हमारा, then form of a number, a number that means केवल एक नंबर फॉर्म करेंगे, is called a complex number. That means दो कम, दो नंबर्स का जो कंपोजिशन होता है, अगर उनको हम कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट करें ए प्लस iota बी के फॉर्म में, सो हम इसको क्या बोलते हैं, जो एक नंबर बनेगा उसे हम लोग क्या बोलते हैं, complex number बोलते हैं। कोई कोई टेक्स्ट बुक वाले इसको एक्स प्लस iota वाई भी लिखते हैं, एक्स प्लस iota वाई, अपनी अपनी पसंद है, जिसको जो पसंद है वो चूज़ कर सकता है इसमें से। A plus iota B और x plus iota Y. Changes यहाँ पे हो जाएगा if x and Y are two real numbers, बाकी सारे स्टेटमेंट एज it रहेंगे। बोलने का सेंस ये है कि दो वास्तविक संख्याएँ का कंपोजिशन कुछ इस तरीके से हो या उनका फॉर्म कुछ इस तरीके से बनाया जाए कि उनको हम इस तरीके से रिप्रेजेंट करें ए प्लस iota बी के फॉर्म में। सो हम इनको क्या बोलते हैं, ये जो नंबर फॉर्म करके मिला है हमको, ये क्या बनेगा, complex number. ओके, ये जो फॉर्म बनेगा वो क्या बनेगा, complex number बनेगा। अब ये जो इसमें iota आया है इसके बारे में हम बहुत डिटेल में आपको बताते हैं। इसको फर्स्ट ऑफ ऑल iota इसको बोलते हैं, नोट कर लीजिए iota. इसको सबसे पहले एक मैथमेटिशियन थे आयलर, आयलर ने सबसे सर्वप्रथम इसको सबसे फर्स्ट ऑफ सबसे पहले आयलर ने इनको डिफाइन किया था। डिफाइन किया था iota की जो वैल्यू बताई थी, iota का जो वैल्यू बताया गया था रूट में माइनस वन बोला गया था। क्या बताया गया था, iota की वैल्यू क्या होती है, root of minus one. Okay, कि अगर कोई भी iota की वैल्यू अगर हमसे पूछता है तो हम लोग बोलते हैं रूट में माइनस वन। ओके, are iota की जो वैल्यू है, हम इसको iota स्क्वायर की जो वैल्यू होती है वो माइनस वन होती है। iota स्क्वायर की वैल्यू कितना होती है, माइनस वन होती है। ओके, ओके, एंड जो हमारा complex number का नोटेशन होता है, complex number is denoted by capital Z. Okay, जो complex number होता है उसको हम लोग हमेशा कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, कैपिटल जेड से रिप्रेजेंट करते हैं। सो iota के बारे में आप समझ लिए, रिप्रेजेंटेशन समझ लिए कि इसको कैसे डिनोट करते हैं। complex number को जो डिनोट करने का वे है वो कैपिटल जेड से डिनोट किया जाता है। सो हम जेड इक्वल टू लिख सकते हैं A plus iota B R X plus iota Y. कोई कोई टीचर भी को आई भी बोलते हैं, सो आई बोलना उतना करेक्ट नहीं होता है। ओके, अगर हम जो टेक्स्ट बुक हमारे पास है उसमें से जो स्टडी करके पाया गया है उसमें से मिला है कि जो iota होती है, iota की वैल्यू क्या होती है, रूट में माइनस वन, इनको आई नहीं हम बोलते हैं, ठीक है।
So iota square equal to क्या मिलता है, माइनस वन। iota स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन। सो हमने इसका डेफिनेशन देख लिया। अब इस पे बेस्ड ऑन कुछ हम देखते हैं कि क्या टॉपिक्स हैं, क्या इसके रिप्रेजेंटेशन है। iota स्क्वायर की वैल्यू समझ में आई होगी आपको, माइनस वन, हमेशा याद रखिएगा। iota की वैल्यू क्या होती है रूट में, minus one, and iota square की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन। ओके, सो अब हम इसको रफ करते हैं। ओके ओके, सो आपको डेफिनेशन समझ में आया, iota क्या है वो समझ में आया, इसकी वैल्यू क्या है वो समझ में आया। ओके, एंड इसका नोटेशन कैसे करते हैं वो समझ में आया। iota स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन, ये आपको समझ में आ गया। आप एक सेकंड के लिए इसको नोट कर सकते हैं। ओके, हम स्टार्ट करते हैं आगे और हम इसको रफ कर रहे हैं अभी। ओके, जेड complex number को हमेशा कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, जेड से रिप्रेजेंट करते हैं। अगर हम एग्जांपल के एज एग्जांपल अगर हम कंसिडर करें, एग्जांपल में अगर हम ले लें find the value of value of iota के power five, find the value of iota the power five, इसकी वैल्यू कैसे फाइंड आउट करते हैं, ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है, बहुत ध्यान समझते हैं हम लोग। इसके सॉल्यूशन पे अगर हम जाएंगे तो बहुत ध्यान समझिएगा आप क्या लिख सकते हैं इसको। Iota the power five, that means जब हमको ब्रेक करना होता है और अपने को ये मालूम है कि जो iota स्क्वायर है उसकी वैल्यू कितनी होती है, माइनस वन होती है, तो हम एक कोशिश करते हैं कि हमेशा जो ये जो iota के iota स्क्वायर से ज़्यादा जब पावर आती है, that means power to से ज़्यादा हो जाती है, तो हम उसको हमेशा ब्रेक किस में करते हैं, iota स्क्वायर में ही ब्रेक किया जाता है। सो, यहाँ पे iota के पावर फाइव है तो हम इसको क्या ब्रेक करेंगे, कैसे ब्रेक करेंगे, iota square whole square into iota. That means अपने को मालूम है कि टू टू जा फोर, टू टू जा फोर, because by indices के रूल से अपने को पता है कि अगर पावर के ऊपर पावर हो तो पावर का आपस में क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन होता है। आपको फार्मूला अगर याद नहीं है तो फार्मूला मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, if a the power m the power n equal to a the power m n. Okay, by rule of indices, indices का रूल है कि अगर पावर के ऊपर पावर हो तो पावर का आपस में क्या होता है, मल्टीप्लाई हो जाता है। सो टू टू जा फोर हो जाएगा। अभी भी इसका एक पावर बचा तो इंटू iota लिख दिया गया। ओके, सो iota स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, minus one, so minus one लिखेंगे यहाँ पे। iota स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन। अभी हमने पीछे आपको डिस्कस करके बताया कि iota की जो वैल्यू होती है रूट में माइनस वन होती है, एंड iota स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन होती है, राइट। सो अभी हम चलेंगे यहाँ पे iota स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन, तो माइनस वन का स्क्वायर इंटू iota लिखेंगे हम। ओके, अपने को मालूम है कि अगर किसी नेगेटिव वाला बेस हो, पावर हमारा इवन हो, नेगेटिव बेस हो, पावर हमारा इवन हो, तो उसकी वैल्यू जो होती है हमेशा हमको क्या मिलती है, पॉजिटिव मिलती है। If any numbers has a base negative and power is even, so then the value of overall sums equal to positive. Okay, इसकी जो वैल्यू मिलती है हमेशा क्या मिलती है अपने को, पॉजिटिव मिलती है। अगर हमारा बेस क्या हो, नेगेटिव हो और इसका पावर क्या हो, इवन नंबर हो, तो इसकी वैल्यू हमेशा क्या मिलती है अपने को, पॉजिटिव मिलती है। सो iota स्क्वायर की वैल्यू हम अपने को मिली माइनस वन, माइनस वन का स्क्वायर था तो वन का स्क्वायर लिखा, इंटू वन इंटू iota. ये वैल्यू हम आपको समझाते हैं, ये वैल्यू कैसे माइनस वन का प्लस कैसे आया वो समझते हैं हम लोग। माइनस वन का स्क्वायर मतलब समझ रहे हैं आप, minus one into minus one, minus minus plus. So iota square की जो वैल्यू थी माइनस वन, और माइनस वन का स्क्वायर करेंगे तो क्या मिलेगा, वन मिलेगा, और ये वैल्यू क्या मिलेगा अपने को, iota. That means iota के पावर फाइव इक्वल टू क्या हो जाएगा, iota. This is the final answer. Okay, okay, have you understand everyone? Okay, so iota की power five equal to iota मिलेगा अपने को, am I right? Okay, so आपको ये समझ में आया होगा, हमें उम्मीद है कि ये वीडियो आपको जो हमने सोल्यूशन किया है यहाँ बोर्ड पे आपको समझ में आया होगा। सो इसी सीरीज में हम आगे बढ़ते हुए चलते हैं। अब हम इसको iota को यूनिट ऑफ स्क्वायर भी बोलते हैं, ठीक है, ये सॉरी इमेजिनरी यूनिट बोलते हैं इसको। हम लोग क्या बोलते हैं, इमेजिनरी यूनिट भी बोला जाता है। ओके, iota को। ओके, सो हम इसको रफ करते हैं। अगर हमारे पास क्वेश्चन कुछ इस तरीके से दे दिया जाए, and one important things are here, iota the power zero, note में नोट कर लेंगे आप, नोट में लिखेंगे आप, iota the power zero equal to always one होता है। iota हो या कोई भी नंबर हो, अगर उसका पावर ज़ीरो हो जाता है तो उसकी वैल्यू हमेशा क्या मिलती है अपने को, वन मिलती है। फॉर एग्जांपल अगर हम हंड्रेड के पावर ज़ीरो भी लिखें तो इसकी वैल्यू क्या मिलेगी, वन। अगर फोर के पावर ज़ीरो लिखें, four the power zero, that means one. Any numbers, किसी भी नंबर का अगर पावर ज़ीरो है तो उसकी वैल्यू हमेशा क्या मिलती है अपने को, वन मिलती है। अपने माइंड में सेटअप कर लीजिए। ओके, आगे हम लोग चलते हैं, इसी सीरीज में आगे बढ़ेंगे। अब हम एक और एग्जांपल लेना चाहते हैं आपके सामने। अगर हमारे पास कुछ इस तरीके से एग्जांपल रहे, एग्जांपल नंबर टू अगर हम देखना चाहते हैं, देखेंगे इसमें समझने की कोशिश करते हैं। Find the value of, find the value of iota plus one upon iota.
Find the value of iota plus one upon iota. Okay, ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, देखने में थोड़ा सा आपको अटपटा लग रहा होगा, लेकिन ये सम बहुत ही ईजी है। हम इसका डिनोमिनेटर का एलसीएम लेकर सॉल्व कर सकते हैं, या तो हम इसको ऐसा भी कर सकते हैं कि जो वन अपॉन iota है इसी को हम लोग चेंज कर लेते हैं सिंपल वे में। सॉल्यूशन भी हम इसको चलेंगे, क्या मिलेगा सॉल्यूशन इसका, iota plus one upon iota given that है अपने को। So iota plus one upon iota. अब हम यहाँ पे एक मैथमेटिक्स यूज़ करेंगे। यहाँ पे हम क्या करेंगे, iota की वैल्यू तो रूट में माइनस वन होती है, रूट में माइनस वन होती है, ये फाइनाइट वैल्यू नहीं है, ये फाइनाइट वैल्यू नहीं है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे iota से ऊपर नीचे क्या करेंगे, multiply, that means denominator and numerator में iota से डिवाइड और मल्टीप्लाई कर देंगे। सो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, iota plus iota plus iota upon iota square. Okay, iota plus iota, और बाय फार्मूला अपने को पता है iota स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है, minus one. So this will become minus one, a minus and a plus, minus plus minus minus and a plus minus iota. अपने को मालूम है कि अगर किसी भी नंबर से हम वन में वन से किसी नंबर में डिवाइड करेंगे तो उसकी वैल्यू हमेशा क्या मिलती है, उसके वैल्यू में कुछ चेंजेस नहीं आते हैं। अगर हम किसी भी नंबर में वन से मल्टीप्लाई करें या वन से डिवाइड करें तो उसके वैल्यू में चेंजेस नहीं आते हैं। बट यहाँ पे माइनस वन था तो माइनस प्लस क्या हो गया, माइनस हो गया, और ये plus one plus iota and minus iota को क्या कर देगा, जीरो। ये आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। Okay okay, any doubts students? अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो आप हमें हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। हम आपके हर एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे, जहाँ तक हम पूरा प्रयास करेंगे कि आपके क्वेश्चन का जो आंसर है वो सहज और आसान तरीके में, that means easy way में हम आपको प्रोवाइड कर पाएँ। ओके ओके, सो हम इसको रफ करते हैं और एक नेक्स्ट एग्जांपल और लेना चाहते हैं हम। सो स्टार्ट करते हैं हम एक और एग्जांपल के साथ। Find the value of, find the value of iota the power 101 plus iota the power 102 plus iota the power 103।
plus iota the power 104. Find the value of 101 plus iota the power 102 plus iota the power 103 plus iota the power 104. अब हम इसकी वैल्यू कैसे फाइंड आउट करते हैं उसको हम आपको बताना चाहते हैं, कैसे हम इसको सॉल्व करेंगे। Iota, iota the power 101 plus iota the power 102 plus iota the power 103 plus iota the power 104 equal to, हम लोग इसको कैसे और फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं, iota the power 100 into iota plus iota the power 100 into iota square, okay, plus iota the power 100 into iota cube plus iota the power 100 into iota 4। Okay, ये हम इसको ब्रेक कर लिए because indices rule के से अपने को मालूम है कि बेस अगर इक्वल है तो पावर आपस में क्या हो जाते हैं, ऐड होते हैं। फार्मूला आपको पता होना चाहिए, a the power m into a the power n equal to a the power m plus n. That means अगर बेस हमारा इक्वल है तो उनके जो पावर होते हैं आपस में क्या होते हैं, ऐड होते हैं। तो यहाँ पे पावर को हमने स्प्लिट कर लिया, जो 101 था उसको 100 और 1 में, और जो 102 था उसके, उसको 100 एंड 102 में, एंड जो 103 था उसको 103 में ब्रेक कर लिया, एंड 104 को 100 और 4 में ब्रेक कर लिया हमने। अब अपने को ये सम बहुत आसान हो जाएगा। Iota the power 100, iota the power 100, iota the power 100 and iota the power 100 सबसे कॉमन हो जाएगा। iota the power 100 हम कॉमन ले लेंगे, बचेगा ब्रैकेट में क्या, iota plus iota square plus iota cube plus iota the power 4। Okay, iota the power 100 that means iota square the power 50, because अपने को हम पहले ही बता चुके हैं कि अगर iota के ऊपर पावर 1 से सॉरी 2 से जब ज़्यादा हो जाता है तो हम उसको हमेशा iota के पावर 2 में ही हमेशा ब्रेक करते हैं, उसी के मल्टीपल में हमेशा ब्रेक करते हैं हम। तो iota स्क्वायर के पावर क्या हो जाएगा, 50। अब यहाँ पे iota है, यहाँ पे ब्रेक नहीं कर सकते। iota स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन होती है। एंड iota क्यूब की वैल्यू, iota क्यूब की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे, iota square into iota, because यहाँ पे जो iota के पावर 3 है वो 2 से क्या है, ज़्यादा है। Okay, plus iota square into iota square.
iota square की value minus one the power fifty, iota a minus और a plus minus plus iota square की value minus one into iota plus iota square minus one, या तो यहाँ पे हम ऐसे भी ब्रेक कर सकते हैं इसको, iota स्क्वायर के power two, okay, iota square के पावर टू भी ब्रेक कर सकते हैं हम लोग यहाँ पे, वो इजी गिरेगा अपने को। ओके, then iota square की वैल्यू क्या, minus one the square whole square, minus one the power fifty, minus one the power fifty that means fifty is the even number and one minus one that means base इसका क्या है, बेस इसका नेगेटिव है एंड जो हमारा पावर है वो क्या है, इवन नंबर है, तो इसकी वैल्यू कैसी आएगी, हमेशा पॉजिटिव आएगी। Iota minus one and a minus और a plus minus iota plus minus one the square that means plus value दे देगा ये, because minus one है उसके ऊपर पावर टू है, इवन पावर है, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, पॉजिटिव आएगी। Plus iota and minus iota and minus one and plus one, this cancel out this and this cancel out this, and one into zero that means zero. Okay, हम एक बार इस सम को वापस एक्सप्लेन कर देना चाहते हैं। यहाँ पे आप समझ रहे हैं वन जीरो वन है, one zero two, iota the power one zero one, iota the power one zero two and iota the power one zero three and iota the power one zero four. हमने इसको हंड्रेड के टर्म में सबको ब्रेक किया, hundred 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 zero one को hundred, iota the power hundred break किया और यहाँ पे इसको वन रखा एंड हंड्रेड एंड टू को हंड्रेड एंड टू को हंड्रेड एंड टू में ही ब्रेक किया एंड सो ऑन। अब यहाँ से हमने क्या किया, hundred iota the power hundred को हमने कॉमन लिया, बचा क्या iota plus iota square plus iota cube plus iota the power four बचेगा। सो, हमने यहाँ पे आयो जो हमारा हमने बताया था स्टार्टिंग में बताया था कि जब हमारे पास iota के ऊपर पावर दो से ज़्यादा हो जाता है तो उसको हम, हम हमेशा किस में ब्रेक करते हैं, iota के पावर अगर दो से ज़्यादा होता है तो हम हमेशा टू के मल्टीपल में उसको ब्रेक किया जाता है। सो iota स्क्वायर के पावर फिफ्टी लिखा गया है यहाँ पे, iota इजिट रहेगा और iota स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, minus one plus iota cube की वैल्यू, iota क्यूब की वैल्यू आप समझ रहे हैं, iota cube that means power two से क्या है, ज़्यादा है, iota स्क्वायर इंटू iota लिखेंगे plus iota the power four है, that means iota square का होल स्क्वायर हो जाएगा वो, iota minus one because iota square की वैल्यू क्या होती है minus one and a iota square की value minus one plus plus iota square की value minus one the whole square.
iota square की वैल्यू माइनस वन यहाँ पे ऑलरेडी आपको मालूम है। So iota square minus one the power fifty है, माइनस वन के पावर फिफ्टी that means इसका बेस क्या है, बेस इसका क्या है, नेगेटिव, इसके ऊपर पावर क्या है, इवन नंबर है, फिफ्टी है। सो इसकी वैल्यू क्या देगी, पॉजिटिव दे दिया जाएगा। सो पॉजिटिव देगा। So iota minus one and a minus और ए प्लस माइनस, ए माइनस और ए प्लस, यहाँ पे iota स्क्वायर है, iota स्क्वायर है, सॉरी माइनस वन का स्क्वायर है, माइनस वन का स्क्वायर है। सो माइनस वन का स्क्वायर हमेशा हमको क्या देता है, पॉजिटिव वैल्यू देता है। सो ये प्लस वन आएगा और ये प्लस वन बचेगा, a plus iota and minus iota को कैंसिल आउट करेगा, ये माइनस वन और ये प्लस वन को कैंसिल आउट करेगा और ये पूरा जीरो हो जाएगा ब्रैकेट, और जब वन से मल्टीप्लाई होकर पूरी वैल्यू जीरो कर देगा। ओके ओके, हम इसको रफ करते हैं और इसके सीरीज में हम आगे बढ़ने, बढ़ते हैं। आगे हम क्या लेंगे उसको हम बताते हैं आपको। ओके, इसको हम रफ करेंगे। ये iota की वैल्यू फाइंड आउट करना हम सीख चुके हैं। अब हम आगे देखते हैं, अगर इसमें आपको कुछ डाउट है, iota की वैल्यू कोई नहीं आ रही है, तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कीजिए, हम इसमें जो भी आपको डाउट रहेंगे हम आपको सॉल्व करा के देंगे। ओके, कोशिश करेंगे हम आपका जितने भी आपको डाउट्स हैं आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाइए, कमेंट कीजिए, हम इसको इजी तरीके से आपको देने की कोशिश करेंगे। ओके, सो हम स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक पे हम लोग आते हैं अभी। अब हम इसमें देखना चाहते हैं कि इसका जो complex number होता है, अगर कोई नंबर्स है, लाइक अगर हमारे पास इस तरीके से कोई नंबर है, समझते हैं हम लोग ज़रा, रूट में माइनस ट्वेंटी फाइव है, एक ऐसा नंबर होगा, because अपने को ये मालूम है अगर कोई भी नंबर, कोई भी नंबर अगर रूट के अंदर में नेगेटिव आ जाती है, कोई भी नंबर हो अगर वो रूट के अंदर नेगेटिव साइन के साथ आ जाती है तो वो नंबर क्या हो जाती है, complex number हो जाती है। कैसा नंबर हो जाता है वो, complex number बोला जाता है उसको। Because इसके साथ क्या, कौन सा टैग आ जाता है, इसके साथ टैग आ जाता है iota का। Because आप समझ रहे हैं, अगर हम यहाँ से कॉमन माइनस लेंगे तो माइनस अगर कॉमन लेंगे बाहर तो क्या मिलेगा, माइनस वन मिलेगा, root twenty five into minus one. और आपको पता है कि आलर ने बताया था कि जो ए नेगेटिव क्वांटिटीज़ है इसकी वैल्यू क्या होती है, iota इक्वल टू क्या होता है, minus root of minus one, that means twenty five into iota. और ट्वेंटी फाइव किसका स्क्वायर रूट होता है, फाइव का। सो ये क्या बनेगा आपको, फाइव iota आ जाएगा। ओके, that means इसका जो इमेजिनरी पार्ट होगा, इमेजिनरी नंबर क्या है ये, इमेजिनरी नंबर क्या होगा इसका, I am of Z equal to phi and real part इसका कुछ है, रियल पार्ट इसका कुछ नहीं है। सो रियल पार्ट जब इसका कुछ नहीं है तो R E of Z equal to zero. That means अगर हम सीधे सीधे बात करना चाहें तो complex number equal to, complex number equal to, equal to real part, real part plus imaginary part, imaginary part. और हम इसको इस तरीके से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, R E of Z, complex number को जेड से रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग। complex number को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग, जेड से रिप्रेजेंट करते हैं। इमेजिनरी पार्ट को I am of Z से रिप्रेजेंट करते हैं एंड जो रियल पार्ट होता है उसको हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करते, करते हैं, R E of Z plus I am of Z. Okay, so अगर हम देखना चाहते हैं फार्मूला आप नोट कर सकते हैं कि जो complex number होता है वो दो पार्ट से मिलके बनता है, real part and imaginary part से मिलके बनता है। सो रियल पार्ट का जो नोटेशन होता है आर ई ऑफ जेड होता है एंड इमेजिनरी पार्ट का जो नोटेशन होता है I am of Z होता है। ओके, आगे चलते हैं हम लोग, नोट कर लीजिए इसको। सो, और अगर एग्जांपल हम लोग लेना चाहें यहाँ पे देख सकते हैं, example number four. Next one is example number five. If, if three plus five iota then find the value of, value of real number and imaginary number, sorry real part and imaginary part, imaginary part. Okay, real part and imaginary part. इसमें हम लोग देखते हैं, अपने को पता है कि अगर complex number है हम उसको कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जेड से रिप्रेजेंट करते हैं। कैसे रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग हमेशा complex number को जेड से रिप्रेजेंट करते हैं। तो हम सॉल्यूशन पे जाएंगे तो क्या लिखेंगे इसके, जेड इक्वल टू, सॉरी यहाँ सॉल्यूशन लिखना मैं भूल गया था, Solution z equal to three plus five iota, z equal to three plus five iota. इसमें जो हम देख रहे हैं कि रियल पार्ट जिसके साथ iota लगा हो, जिसके साथ iota का साइन होता है, वो हमेशा कौन सा पार्ट इंडिकेट करता है? वो हमेशा इंडिकेट करता है कि मैं इमेजिनरी पार्ट हूँ। ओके, जिसके, जिस रियल नंबर के साथ iota लगा हुआ होता है वो क्या होता है? इमेजिनरी पार्ट होता है। और जो iota से फ्री होता है वो हमारा रियल पार्ट होता है। कौन सा पार्ट होता है? Real part. Okay okay, इसमें real part, real part equal to, real part equal to three and imaginary part equal to, imaginary part equal to five. Okay, this is the very simple. Okay, अब हम चलते हैं इसमें जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे वो होगा कॉन्जुगेट ऑफ complex number. क्या होगा? Conjugate of complex number, that means संयुग्मी ऑफ सम्मिश्र संख्याएँ। सम्मिश्र संख्याओं के संयुग्मी कैसे फाइंड आउट करते हैं। तो किसी भी complex number का अगर हमें उसका कॉम, उसका अगर हमें उसका कॉम्प्लेक्स, किसी भी complex number का अगर हम उसका कॉन्जुगेट निकालना है, कॉन्जुगेट फाइंड आउट करना है, तो iota को माइनस iota से क्या करते हैं, रिप्लेस करते हैं और इजी तरीके से उसको हम लोग वैल्यूज़ की फाइंड आउट कर लेते हैं। अगर कोई भी complex number रहेगा, आप ध्यान सुन-, समझिए हम बोलना क्या चाह रहे हैं, कोई भी complex number अगर है, अगर उसका कॉन्जुगेट हमें फाइंड आउट करना है तो iota को माइनस iota से रिप्लेस कर देते हैं, सो उसकी वैल्यू मिल जाती है अपने को। ओके, हम आपको बोर्ड पे एग्जांपल लेके समझा रहे हैं। और जो कॉन्जुगेट ऑफ complex number होता है वो हमेशा कैसे रिप्रेजेंट होता है, जेड बार से रिप्रेजेंट करते हैं। कैसे रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग उसको, जेड बार से रिप्रेजेंट करते हैं। Okay, conjugate of complex number, conjugate of complex number में हम लोग देखने वाले हैं conjugate of complex number, that means संयुग्मी सम्मिश्र सम्मिश्र संख्याएँ। ओके, हमेशा उसका, अ, complex number is, sorry, conjugate of complex number of complex number is denoted by denoted by z bar. Okay, find out कैसे करते हैं, एक एग्जांपल एक समझाते हैं हम आपको। For example, if z equal to if z equal to 3 plus 5 iota, 3 plus 5 iota, then z bar equal to 3 minus 5 iota. इसका कॉन्जुगेट हो गया। कॉन्जुगेट का मतलब ये होता है कि iota को हम माइनस iota से क्या करते हैं, रिप्लेस करते हैं। यहाँ लिख लेंगे iota is replace by replace by minus iota for any for any conjugate of a complex number. That means किसी टाइप का complex number है, किसी भी टाइप का होने दीजिए complex number, अगर उसका कॉन्जुगेट निकालना है, कॉन्जुगेट निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, iota को माइनस iota से रिप्लेस कर देते हैं। सो इसकी वैल्यू z थी, if z equal to 3 plus 5 iota, then conjugate, then conjugate of above complex number z bar equal to 3 minus 5 iota. Okay students, हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और आपको अगर कुछ भी डाउट्स है आप अपने कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ पे शेयर कीजिए। और हमारे जैसे कि हमने एक क्विक रिवीजन चालू किया है, lectures quick revision, that means twelfth standard के जो बच्चे हैं जो एग्ज़ाम दे रहे हैं, वो किसी भी स्टैंडर्ड के हों, सॉरी किसी भी बोर्ड्स के हों, तो वो लोग अपना क्विक रिवीजन में हमने 101 लेक्चर का टारगेट दिया है। सो वो हमारा मंडे को, अ, वो वीडियो अपलोड होता है। वीडियो को सॉरी सॉरी वहाँ पे जो हमारे पास जो वीडियो रहेंगे आप वहाँ से जा कर के प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं और देख सकते हैं quick revision for twelfth standard students के लिए। उस समय वहाँ पे हम कैलकुलस पढ़ा रहे हैं और यहाँ पे हम अलजेब्रा स्टार्ट किए हैं। ये क्लास इलेवेंथ के लिए है, क्लास इलेवेंथ का रेगुलर लेक्चर स्टार्ट हुआ है। सो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपके कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में जाइए और हमको बताइए, हम आपके डाउट को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। और आपको किसी भी तरीके का डाउट हो इस चैप्टर से रिलेटेड जो हमने आपको डिस्कस किया है, और आगे के जो चैप्टर्स में हम आपको बताते रहेंगे कि हमारे वीडियो कब कब अपलोड होंगे। मंडे को हमारा क्विक रिवीजन होता है एंड ट्यूसडे को हमारा इलेवेंथ का रेगुलर लेक्चर स्टार्ट होता है। ओके, अल्टरनेट डेज पे हमारे वीडियो अपलोड होते रहेंगे, तो आप देखना ना भूलिए। ओके, इसी वीडियो के साथ हमें आज, आज का ये लेक्चर एंड करते हैं और फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।